Hey guys, welcome back to another blog. And मैं तैयार हो चुकी हूँ कहाँ जाने के लिए, आप लोगों को आगे ब्लॉग में पता चल जाएगा, तो आप लोग देख ही पाओगे। पुराना ब्लॉग में से आप लोगों को पता चल गया होगा कि बाबू का तबीयत ख़राब है, इसलिए मैं तीन चार दिन से ब्लॉग अपलोड नहीं कर पा रही थी। एंड मूड इतना ज़्यादा ख़राब था, अपसेट थी मैं, तो इसलिए मन भी नहीं कर रहा है। ये बहुत दिनों का ब्लॉग है, मतलब छब्बीस सत्ताईस तारीख का ब्लॉग है, जो कि मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, हम लोग आए हैं डॉक्टर के पास। एंड डॉक्टर के पास बिल्कुल भी भीड़ नहीं है क्योंकि ज़्यादा लोग नहीं आए हैं। डॉक्टर इमरजेंसी में देख रहे थे, तो हम लोगों ने पहले ही फ़ोन करके अपॉइंटमेंट ले लिया था, तो हमें परमिशन मिल गई, नहीं तो किसी को भी क्लिनिक आने का परमिशन नहीं नहीं दिया जा रहा था। फ़ोन से ही डॉक्टर बात कर ले रहे थे, but we are not satisfied with the problem, तो इसीलिए हम लोगों ने सोचा कि चलो डॉक्टर के पास ही जाके देखते हैं। एंड वो भी क्लिनिक में डॉक्टर नहीं बैठ रहे हैं, जैसे कि आप लोगों को आगे के ब्लॉग में पता चल गया होगा, वो ऑनलाइन ही वीडियो कॉल करके ही बात कर रहे थे। तो हमारे घर से अपॉइंटमेंट ले तो लिए रहे हैं, बट डॉक्टर से face to face video call में बात नहीं हो पा रही थी, जो होगी क्लिनिक पे, तो हम लोग इसलिए क्लिनिक पे आए हैं। आप लोगों को आगे ब्लॉग में पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम क्या है, इतना इश्यू बढ़ क्यों गया है, ये सब कुछ पता चलेगा ब्लॉग में, तो ब्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिए गाइस।
तो गाइस हम लोग रिटर्न आ चुके हैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो। एंड बाबू भी आ चुका है। एंड क्या बोला है डॉक्टर ने वो मैं थोड़ी देर से आप लोगों को बताती हूँ। उसके पहले मुझे लग चुकी है भूख एंड हस्बैंड भी हमें घर छोड़ के चले गए हैं काम पे। एंड क्योंकि लगी है भूख तो जल्दी से थोड़ा सा नाश्ता कर लेते हैं। एंड मैं आप लोगों को दिखाती हूँ सुबह मेरा जो खाना पीना बनने का जो काम रहता है वो मैंने कर लिया है कंप्लीट। तो क्या क्या बनाया है मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो मैंने बनाए थे आलू बैंगन की सब्जी, जो कि आधी से ज़्यादा कम हो चुकी है क्योंकि हस्बैंड ने खाना खा लिया है। रोटी एंड आलू बैंगन की सब्जी बनी थी। तो प्लीज़ बैकग्राउंड को थोड़ा सा इग्नोर कीजिए क्योंकि सुबह जल्दबाजी थी, खाना वाना बनाना था, हस्बैंड को खिलाना था एंड बाबू को भी बहुत मुश्किल से खिलाया। कल के ब्लॉग में तो आप लोगों ने देख ही लिया था कि बाबू का तबीयत है ख़राब। एंड आज क्या हुआ है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। उसकी बदन, सर, कान की हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है गाइस। एंड सॉरी, तो बिगड़ चुकी है हालत। एंड हमारे यहाँ पहली बार ऐसा हुआ है मेरे बच्चे को, तो हम तो बहुत ज़्यादा डर गए थे। कल रात तक बहुत ज़्यादा हालत ख़राब थी एंड कल रात को भी वो आराम से सो नहीं पाया था। एंड हम लोगों को बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी, तो हजम ही नहीं हुआ हमारा खाना, सच बताऊँ तो। तो इसलिए सुबह सुबह जल्दी से काम निपटा के सुबह का जितना काम हो सके ख़त्म करके हम लोग गए डॉक्टर के पास, जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखाया स्टार्टिंग में ही। तो डॉक्टर से ऑनलाइन बात हो चुकी है वीडियो कॉल में एंड दवाई भी लेके आ चुके हैं। तो आ चुके हैं घर हम।
अभी थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, देन मैं आप लोगों को टोटल शेयर करूँगी कि बाबू की जो बदन की हालत है वो क्या हो चुकी है एंड क्या हुआ है, क्या रीज़न था मैं दौड़ के एकदम से जाने का डॉक्टर के पास। कल ही दिखा के आए थे, आप लोगों ने देखा था, एंड आज फिर हमें दौड़ के भाग के डॉक्टर के पास फिर से जाना पड़ गया था। तो क्या हुआ, सब कुछ होगा ब्लॉग के एंड में या बीच में, तो ब्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिए। एंड आप लोग भी डरिए मत, अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है या आपके बच्चों के साथ होता है तो प्लीज़ डरिए मत, नहीं तो डर जाओगे तो ऐसा जो सिचुएशन है उसको फेस नहीं कर पाओगे। तो चलो फिर मुझे लगी है भूख, क्योंकि मैंने कुछ भी नहीं खाया है। एंड uh, सुबह जस्ट मैंने एक गुड्डे खाया था, छोटा वाला गुड्डे, तो वो खाया था। एंड हस्बैंड को रोटी सब्जी तो दे दी थी, बट लेट हो रहा था तो इसलिए उनको भी टाइम पे जाना होता है ना काम पे, तो इसलिए मैंने और खाने का सोचा नहीं। जल्दी से हम लोग डॉक्टर के पास से घूम के आ गए हैं, मिल के आ गए हैं। एंड अब मैं खिल खाऊंगी। एंड क्या लाई हूँ बाहर से वो भी मैं दिखाती हूँ। वन ऑफ माय फेवरेट है वो, एंड बहुत दिनों बाद खा रही हूँ तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ।
लाई हूँ क्रीम रोल, मेरा फेवरेट। मैं खाना शुरू करने वाली थी इसलिए मैंने पैकेट खोल लिया था, बट फिर याद आया आप लोगों के साथ थोड़ा सा बात कर रही हूँ। यहाँ से थोड़ा सा टूट गया क्योंकि बैग में था, आते आते थोड़ा सा टूट गया है। ये वाइट कलर का क्रीम का है एंड दूसरा वाला जो है
पिंक कलर का क्रीम का है, मतलब ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है एंड वो जस्ट वाइट क्रीम का है। तो चलिए एक खाती हूँ। एंड आप लोगों को भी ये क्रीम रोल पसंद है कि नहीं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे। तब तक मैं जल्दी से खा लेती हूँ। एंड बाबू को सुबह का जो दवाई है वो भी मैंने खिला दिया है, तो उसको थोड़ा सा रेस्ट लेने देते हैं। टीवी देख रहा है वो, कार्टून देख रहा है, तब तक मैं थोड़ा सा अपना स्नैक्स कर लेती हूँ।
खाबी बाबू এটা खाबी की की रे खाबी এটা खाबी ना? तबीयत उसकी इतनी ज़्यादा ख़राब है ना, उसको खाने का भी हर चीज़ का मन बिल्कुल नहीं करता है। वो तो ज़बरदस्ती दवाई खिलाना होता है, तो इसलिए हम लोग खिलाते हैं उसको, नहीं तो उसको खुद से कभी खाने का बोलता ही नहीं है। तो इसलिए शायद बहुत ज़्यादा अनवेल फील कर रहा होगा, तो मैंने उसको फोर्स नहीं किया, मैं अपना खा लूँगी। बट शाम तक वो अपना जो पिंक वाला है, मतलब स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है, वो उसने हाफ़ खाया था, उसको अच्छा भी लगा था। तो आप लोगों को क्या बताऊँ यार, ऐसा कभी बच्चे के साथ ना हो, किसी बच्चे के साथ। मेरे बच्चे के साथ ऐसा हुआ, मुझे फेस करना पड़ा, तो मुझे अच्छे से पता है कि अगर किसी और के साथ होगा तो वो कैसे फेस कर पाएगा। मतलब मेरा तो दिल ही टूट गया है। क्यों वो सब कुछ आप लोगों को आगे ब्लॉग में पता चल जाएगा। नाश्ता करने के बाद मैंने सोचा थोड़ा सा चावल बना लूँ, क्योंकि दोपहर को बाबू चावल ही खाता है। कल तक तो जा ही रहा था मदर इन लॉ के घर, बट अभी से वो मेरे साथ ही रहेगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है उसको। तो मैं अब उसके लिए लंच बना रही थी, चावल एंड साइड में पानी भी गर्म कर रही थी। थोड़ा सा गर्म पानी से उसको नहला दूँगी क्योंकि वेदर थोड़ा ठंडा हो रहा है हमारे यहाँ पे। आप लोगों के वहाँ कैसा वेदर है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस। तो ये हालत हो चुकी है मेरे लड़के की, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, मतलब लाल लाल पैचेस हो चुके हैं एंड पीठ में आप लोग, ये तो पहला दिन का मैं आप लोगों को बता रही हूँ, तीन दिन जो हमारा कैसा बीता है मुझे ही पता है, जो कि मैंने ब्लॉग बिल्कुल भी नहीं डाला। वो तीन दिन मेरा मतलब काल का दिन था, मतलब इतना घटिया दिन गया है। आप बाबू का फेस देख पा रहे हो, ये तो पहला दिन का मैं बता रही हूँ। उसके बाद जो उसका मुंह फूल गया था ना, चाइनीज़ बच्चों की तरह दिख रहा था एकदम, इतना बड़ा बड़ा दाने जो है ना ये, और खुजाल खुजाल के पागल हो रहा था और हमें समझ में नहीं आ रही थी तो कि हुआ क्या, इसे कैसे हो गया। तो इसलिए हम लोग डॉक्टर के पास गए हैं, तो डॉक्टर ने बोला है कि उसको एलर्जी हुई है, वर्म्स की एलर्जी जो पेट में होता है बच्चों के, तो उसके वजह से एलर्जी हो चुकी है। तो बट पहली बार हुआ है तो हमें बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी, बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब।
तो देखा आप लोगों ने बाबू की हालत कैसी थी एंड जो भी था दवाई चल रहा है एंड दवाई खाने के बाद मैंने उसको नहला दिया है एंड नहला के मैंने उसको लंच भी खिला दिया है। एंड क्या खिला है मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, क्योंकि वो मैं भी खाने वाली हूँ। उसके खाने के वक्त मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया, आ, क्योंकि ऐसे शेयर नहीं किया, क्योंकि मैं जब खाऊंगी तब भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, इसीलिए मैंने और उसके साथ जब मैंने उसको खिलाया तब मैंने शेयर नहीं किया। एंड अब मैं शेयर कर देती हूँ कि मैंने उसको क्या खिलाया, जो कि मैं अभी भी खाने ही वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं एक बार कि हमारा आज का लंच मेन्यू में क्या है। सुबह का तो आप लोगों ने देख ही लिया है एंड लंच का क्या मेन्यू है वो भी देख लेते हैं हाथों हाथ ही। तो लंच में है, प्लेट थोड़ा सा गंदा है क्योंकि मैंने बाबू को इसी में खिलाया था। चावल है, अचार है एंड आलू बैंगन की सब्जी है जो कि मैंने सुबह बनाई थी, वही वाला मैं अभी भी खाऊंगी चावल के साथ। एंड यही बाबू ने भी खाया है एंड अचार नहीं खाया क्योंकि उसको तीखा लग रहा था अचार, एंड ये ज़्यादा तीखा नहीं बनाया था तो बाबू ने इसे चावल के साथ इजीली कर लिया है। एंड मेरा हाथ भी गंदा है क्योंकि मैंने अभी बाबू को खिलाया, जैसे कि आप लोगों को बताया मैंने। तो चलिए मैं कर लेती हूँ लंच, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ थोड़ी देर बाद एंड बहुत सारी बातें के साथ।
कल अट्ठाईस तारीख का ब्लॉग मैंने शेयर किया था, उसके बाद डायरेक्ट ट्वेंटी नाइन्थ का ब्लॉग मैं शेयर कर रही हूँ। सुबह का ब्रेकफास्ट है हमारा, हमने बनाया सुबह के पोहे गर्मा गर्म जो कि हस्बैंड खा के निकल चुके हैं। एंड ये है बाबू के लिए हलवा मैंने बनाया है कम चीनी डाल के, तो उसको मैं लंच ब्रेकफास्ट करा लेती हूँ। एंड देखो हमारे यहाँ दो दो बिल्लियाँ लड़ कैसी रही हैं, बिल्लियों की लड़ाई देखना बहुत ज़्यादा मतलब क्या बताऊँ, किस्मत वालों की बातें होती है। तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ, प्यारे से दो बिल्लियाँ लड़ रहे थे। तो then उसके बाद हम लोगों ने लंच किया। लंच में स्पेशली मैं लंच की थाली आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी because इसमें है चावल, ये है गेरू बोलते हैं ना, गेरू के पकौड़े, उसमें पालक भी मैंने ऐड किया हुआ है। एंड आलू भुजिया मैंने बनाया है बाबू के लिए। एंड ये है पालक दाल, पालक की दाल। तो गेरू का जो पकौड़ा है ना वो बच्चों को खिलाते हैं एलर्जी के वक्त, जैसे कि मैंने सुना है, तो इसलिए आज के लंच मेन्यू में है। Then उसके बाद तीस तारीख का ये ब्लॉग है। तीस तारीख को थी लक्ष्मी पूजा हमारे यहाँ, तो ज़्यादा धूमधाम से तो की नहीं क्योंकि मूड अपसेट था बाबू का, ये हालत देख के करने का मन नहीं कर रहा था। बट जो भी किया, थोड़ा सा भी किया, थोड़ा सा जो भी किया मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना बनता था। एंड हैप्पी लक्ष्मी पूजा। अगर मेरा ब्लॉग आगे तो नहीं जाएगा, लेट से ही जाएगा, तो उसके लिए I am so sorry, but क्या कर सकते हैं, मूड थोड़ा ख़राब था, अपसेट था बच्चे की हालत देख के। Then उसके बाद उसी दिन का तीस तारीख का ही लंच मेन्यू है, इकतीस तारीख का लंच मेन्यू है, जिसमें फिर से गेरू के ही पकौड़े खिलाया है दाल के साथ, एंड खीरा एंड आलू चोखा एंड चावल, सिंपल सी सब्जी। रोटी तो नहीं बननी है, लंच है हमारा जो कि बाबू खाने वाला है, तो चलिए खिला देती हूँ, then मैं आप लोगों से मिलती हूँ। Bye bye guys.
Hey guys, welcome back. And आज है एक तारीख फर्स्ट नवंबर का ब्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही हूँ। आज मैं इस ब्लॉग का एंड कर रही हूँ जो कि स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी एट्थ या नाइन्थ को, I don't know, मुझे याद नहीं है, बट जब भी स्टार्ट हुआ आप लोगों को आगे ब्लॉग में दिख गया होगा। एंड सिचुएशन क्या था वो भी आप लोगों ने अच्छे तरीके से देख लिया होगा। एंड मैं तो बोलूँगी कि ऐसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए। एंड हमारे साथ पहली बार हुआ है तो हम लोग थोड़ा सा डर गए थे, बट अभी जो एक तारीख को मैं ब्लॉग शेयर कर रही हूँ तो बाबू अभी नॉर्मल है, इंसान के बच्चे जैसा दिखने लगा है, नहीं तो पूरे फेस एकदम बहुत हद तक सूज चुका था, तो बहुत ज़्यादा डर भी लगती थी उसको देख के। एंड वो सही में बहुत ज़्यादा दर्द में भी था। बच्चे बता तो नहीं सकते हैं बट माओ को तो पता चली जाती है, बट क्या कर सकते हैं दवाई खिलाने के अलावा, देखभाल करने के अलावा एंड ठीक से खाना पीना खिलाने के अलावा। एंड उसका तकलीफ़ तो शेयर नहीं कर सकते हैं ना, बट कम करने की कोशिश बस हम कर रहे थे, जो कि फिंगर क्रॉस करके थी मैं कि जल्द से जल्द ठीक हो पाए। जल्द से जल्द ठीक तो नहीं हो पाया, थोड़ा टाइम लगा उसको ठीक होने में, तीन से चार दिन लगा, जो कि आप लोगों को ब्लॉग से पता चल गया होगा कि मैंने बिल्कुल भी ब्लॉग शेयर नहीं किया आप लोगों के साथ, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मैं बुरा फील कर रही थी कि ऐसा कैसे हो गया, इतना देखभाल करने के बावजूद भी। पूरा लॉकडाउन मैंने उसको संभाल के रखा था, बट लॉकडाउन के बाद एंड अभी इस सिचुएशन में ऐसा हो गया उसके साथ। तो देखा आप लोगों ने, एंड जो स्ट्रक्चर या जो भी मैंने आप लोगों को दिखाया उसके बदन में क्या हुआ नहीं हुआ, वो पहला दिन का मैंने दिखाया था। तीसरे दिन, तीन दिन का तो दिखाया नहीं, भयंकर था, क्योंकि आ, मैं खुद देख नहीं पा रही थी, तो आप लोग को मैं कैसे दिखा सकती थी। जो जिसके साथ होता है ना उसी को पता होता है। तो हर चीज़ जब शेयर करती हूँ तो ये भी शेयर करना बनता था एंड पता होना चाहिए आप लोगों को कि क्यों तीन चार दिन से ब्लॉग नहीं आ पा रहा। तो होप आप लोगों ने समझ लिया होगा एंड तकलीफ़ भी समझ सकते होगे कि जब घर में किसी का ऐसा होता है तो हर चीज़ शेयर नहीं कर सकते हैं, ना ही हर एक जगह कैमरा ऑन करके बैठ सकते हैं। तो hope you can understand guys, जितना भी हो सके मैं आप लोगों के साथ शेयर करके समझा पाई होंगी कि क्या सिचुएशन था। होप आप लोग भी समझ चुके होंगे। तो इसलिए ज़्यादा ब्लॉग को लंबा ना खींचते हुए आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। हाँ गाइज़, आज के बाद से सारे ब्लॉग्स को मैं कोशिश करूँगी टाइम पे लाने की एंड कंटिन्यूटी रखने की एंड जो भी होता है लाइफ में हर एक चीज़ शेयर करने की, क्योंकि आप लोग भी मेरे एक छोटे से फैमिली मेम्बर्स जैसे ही हो एंड जो भी है शेयर करते हैं साथ में, है कि नहीं। तो चलो आज के ब्लॉग को फिर यहीं एंड करती हूँ। होप आप लोगों को अच्छा लगा हो, समझ आई हो कि ऐसा होता है, क्या होता है। तो चलो फिर इजाज़त दीजिए, मिलती हूँ मैं अलग से एक अमेजिंग सा ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, lots of love and thank you for watching.